इसके बाद के दिनों में एवा और एथन के रास्ते आपस में जुड़ते रहे। प्रत्येक मुठभेड़ ने उनके बीच बने बंधन को और गहरा कर दिया। इसकी शुरुआत एक स्थानीय कला प्रदर्शनी में एक आकस्मिक मुलाकात से हुई, जहां अवा की पेंटिंग्स को जनता के सामने प्रदर्शित किया जा रहा था। एथन उसके काम के सामने खड़ा था। उसकी रचनाओं की रेखाओं और वक्रों का पता लगाते समय उसकी आंखें आश्चर्य से चमक उठी। मैंने कभी ऐसा कुछ नहीं देखा, वह बुदबुदाया। उसकी आवाज फुसफुसाहट से थोड़ी ही ऊपर थी। अवा शर्माते हुए मुस्कुराए। उसकी प्रशंसा से उसके गालों का रंग लाल हो गया। धन्यवाद, उसने कहा। उसे देखते ही उसका दिल धड़क उठा। वे घंटों बातचीत में खोए रहे, अपने विचारों और सपनों को साझा करते रहे जैसे कि वे एक दूसरे को जीवन भर से जानते हों। अवा को लेखन के प्रति एथन के जुनून के बारे में पता चला, जबकि एथन को पेंटिंग के प्रति अवा की प्रतिभा पर आश्चर्य हुआ। यह ऐसा था मानो वे एक पहेली के दो टुकड़े हों। प्रत्येक एक दूसरे को इस तरह से पूरक कर रहे थे जिसकी उन्होंने कभी कल्पना भी नहीं की थी। जैसे जैसे सप्ताह महीनों में बदलते गए, एवा और एथन को कला और साहित्य के प्रति एक साझा प्रेम का पता चला। उन्होंने शहर की दीर्घाओं और किताबों की दुकानों की खोज में अनगिनत घंटे एक साथ बिताए। वे घंटों तक बातें करते रहे। उनकी बातचीत गहन से लेकर सांसारिक तक थी। वे एक साथ हंसे। उनकी हंसी रात भर हवा में नाचते हुए राग की तरह गूंजती रही। लेकिन हंसी मजाक और साझा किए गए पलों के बीच उनके भीतर एक शांत लालसा हिलोरे लेने लगी, सिर्फ दोस्ती से ज्यादा कुछ पाने की चाहत।